दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online ADDA FOR STUDY YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT 2022 के विज्ञापन को लेकर। यहाँ से विज्ञापन जारी कर दिया गया है और एक बार फिर से जो इसके आवेदन और परीक्षा को लेकर जानकारी सामने आ चुकी है। साथ ही अगर बात की जाए टीजीटी के बाद शिक्षक भर्ती और TGT PGT परीक्षा की तारीख के बारे में, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिलती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि सरकार शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन जारी करे ना करे वो अलग बात है, लेकिन सरकार टेट, पैट, सीटेट जो भी हो सकता है उन सभी से संबंधित जो विज्ञापन है वो जारी किए जाते हैं। उसकी प्रमुख वजह क्या है वो तो आप सभी जानते हैं। अब उसी को लेकर यहाँ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप सभी के सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलता है सीबीएसई की ओर से, जहाँ पे लिखा है 14/7/2022 नोटिफिकेशन आज ही जारी हुआ है 15 तारीख को। यहाँ पे आप सभी के सामने हिंदी इंग्लिश दोनों में जानकारी देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन जानकारी एक ही है कि सीबीएसई की तरफ से सोलहवें जो संस्करण का सीटेट 2022 आयोजन किया जाएगा, उसके संबंध में सीटेट 2022 को लेकर बताया जाता है कि परीक्षा पूरे देश के 20 भाषाओं में आयोजित की जाएगी, जिसका विस्तृत विवरण सीटेट की आधिकारिक वेबसाइट पर जल्दी उपलब्ध करा दिया जाएगा। उम्मीदवारों से अनुरोध है केवल उपयुक्त वेबसाइट के माध्यम से ही बुलेटिन को डाउनलोड करें और आवेदन करें। नीचे लिखा हुआ है कि पेपर वन के लिए आपको एक हज़ार रुपये और पेपर टू के लिए आपको बारह सौ रुपये देने पड़ेंगे दोनों के मिलाकर। अगर बात की जाए यहाँ पे एस सी एस टी के लिए तो छः सौ रुपये देने होंगे। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो आपकी जो परीक्षा होगी वो दिसंबर में देखने के लिए मिलेगी और दिसंबर में परीक्षा के साथ आप सभी के जो आवेदन होंगे 20 तारीख से लेकर 25 के बीच में कभी भी शुरू कर दिए जाएंगे। इसी महीने के 20 तारीख से लेकर 25 जुलाई के बीच में आपके जो आवेदन है वो यहाँ से शुरू हो जाएंगे। ऐसे अभ्यर्थी जो एक बार फिर से सीटेट देना चाहते हैं शिक्षक भर्ती से पहले, आप अवश्य दे सकते हैं। सवाल तो शिक्षक भर्ती को लेकर ही बहुत सारे हैं कि शिक्षक भर्ती कब तक आएंगी, इसके बारे में सरकार जवाब नहीं देती है। हर बार टेट और सीटेट करवाए जाते हैं, जिससे कहीं ना कहीं सिर्फ छात्र यहाँ पास होकर के बैठ जाते हैं और शिक्षक भर्तियाँ इसके बाद आने का इंतजार रहता है। एक बार फिर से नई टीईटी के बाद शिक्षक भर्ती की उम्मीदें जगेंगी, क्या होगा क्या नहीं ये तो भविष्य के गर्त में छुपा है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए TGT PGT 2022 को लेकर परीक्षा की तारीख के बारे में, TGT PGT 2022 की परीक्षा को लेकर आज की तारीख में चयन बोर्ड के सामने छात्र मुलाकात करने पहुंचे हुए थे, जहां पर छात्रों ने जानकारी लेने का प्रयास किया गया कि जो छात्रों की तरफ से TGT PGT की तारीख बढ़ाए जाने की मांग की जा रही है, क्या वो तारीखें बढ़ेंगी। तो चयन बोर्ड ने इस बात को लेकर स्पष्ट कर दिया कि अब तारीखें नहीं बढ़ेंगी, क्योंकि उनका जो सर्वर था बिल्कुल सही था और बेवजह तारीख बढ़ाने से यहाँ पे चयन बोर्ड का जो काम है वो और ज़्यादा डिले होगा, ऐसा कहना था चेयरमैन का।
उसी समय पर परीक्षा की तारीखों को लेकर जब जानकारी ली गई तो जानकारी देखने के लिए मिली कि TGT PGT को लेकर जल्द से जल्द परीक्षा कराए जाने की तैयारियां की जा रही हैं। चयन बोर्ड के माध्यम से परीक्षा केंद्रों से संबंधित जो कार्य हैं वो शुरू कर दिए गए हैं। कई जिला विद्यालय निरीक्षकों को पत्र लिखकर इसके बारे में जानकारी मांगी जा रही है। उनका मानना है कि सितंबर के बाद कभी भी आपकी जो परीक्षा है वो देखने के लिए मिल जाएगी। अभी परीक्षा की तारीखों को लेकर आधिकारिक घोषणा करने से उन्होंने इनकार कर दिया। उनका कहना है कि लगभग 10 से 15 दिन का उन्हें को समय चाहिए TGT PGT परीक्षा की तारीख के लिए। जैसे ही यहाँ पर सारी चीज़ें स्पष्ट होती हैं, एक विस्तृत नोटिफिकेशन के माध्यम से TGT PGT की परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया जाएगा। अभी परीक्षा केंद्रों के बनाने के लिए और परीक्षा केंद्रों का निर्धारण करने की जो प्रक्रिया वो शुरू कर दी गई है। जैसे ही प्रोसेस पूरा होता है परीक्षा की तारीखों का घोषणा कर दिया जाएगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि परीक्षा कब होगी तो सितंबर के बाद कभी भी आपकी परीक्षा करा ली जाएगी, ऐसा कहना है चेयरमैन का। मतलब साफ है कि आपकी परीक्षा अक्टूबर के प्रथम सप्ताह के अंदर कभी भी देखने के लिए मिल सकती है। वीडियो को लाइक, साथ ही शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लें।